किसान भाइयों, BASF भारत के सबसे अच्छे कंपनियों में से एक माना जाता है। BASF कंपनी हमेशा किसान भाइयों के लिए कुछ ना कुछ नया लाते रहता है और जब भी BASF कंपनी कुछ नया प्रोडक्ट मार्केट में लाता है तो किसान भाइयों के बीच हलचल ना मचे, ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो इसीलिए आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BASF की नया प्रोडक्ट Exponus की। इस वीडियो में जानेंगे Exponus की टेक्निकल क्या है, ये काम कैसे करती है, यानी इसकी mode of action क्या है, कब इसका प्रयोग करना चाहिए, ये किन कीटों से आपको नियंत्रण देगा, इसका सही डोज क्या है, इसकी प्राइस, इसके साथ साथ Exponus की बहुत सारी बातें जानने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल की घंटी भी दबा दीजिए। किसान भाइयों, फसलों एवं सब्जियों में कीट लगना किसान भाइयों के लिए सबसे बड़ी सरदर्द है। ऐसे में अगर कीट लगते हैं तो किसान भाई तरह तरह की कीटनाशक बाजार से खरीद के अपने फसलों सब्जियों में प्रयोग करते हैं, लेकिन उनसे को अच्छा रिजल्ट नहीं मिलते हैं तथा उनको कीटों से नियंत्रण भी नहीं मिलता है, क्योंकि आपके फसल या सब्जी में जो कीट लगा हुआ है वो कीट जो कीटनाशक आप प्रयोग करते हैं अपने फसलों में, उन कीटनाशकों के प्रति रेजिस्टेंस डेवलप कर चुके होते हैं। इसीलिए आपको उन कीटों से नियंत्रण नहीं मिलता है। क्योंकि क्या होता है कि कोई एक प्रोडक्ट काफ़ी दिनों से अपने फसलों में प्रयोग करते रहेंगे या कोई ऐसी प्रोडक्ट जो बहुत दिनों से चलती आ रही है तो उन कीटनाशकों के प्रति कीट रेजिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं। तो ऐसे में कोई अगर नया प्रोडक्ट हो, कोई नया टेक्निकल की हो, नए ग्रुप की हो, जैसे Exponus, ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम ग्रुप तीस नंबर की इंसेक्टिसाइड है। ये यूनिक और एक्सक्लूसिव है। इसमें टेक्निकल broflanilide 300 ग्राम प्रति लीटर एससी फॉर्म में मिलता है और इस कीटनाशक में जो टेक्निकल है, ये टेक्निकल अभी एक्सक्लूसिव और नया होने के कारण कीट इसके प्रति रेजिस्टेंस डेवलप नहीं कर पाए हैं। तो ऐसे में अगर Exponus का प्रयोग आप उन कीटों पे करेंगे जिन कीटों पे आप तरह तरह की कीटनाशक का प्रयोग करके थक गए हैं लेकिन आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है तथा आपको कीटों से नियंत्रण पूरी तरह से नहीं मिल रहा है, तो Exponus आपके लिए रामबाण साबित होगा, क्योंकि इसके प्रति कीट रेजिस्टेंस अभी तक डेवलप नहीं कर पाया है। तो ये आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगा और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। किसान भाइयों, Exponus आपको mites, caterpillars, fruit borer, bollworms, thrips, semi looper, spotted littera, white fly जैसे खतरनाक कीटों से नियंत्रण दे सकता है। उसके अलावा बहुत सारी ऐसे कीट जो पत्तों के नीचे छुपे हुए होते हैं, उन पे भी ये अच्छे से नियंत्रण दे सकता है। किसान भाइयों, इसकी जो mode of action है, ये कॉन्टैक्ट एक्शन और नॉकडाउन एक्शन दोनों एक्शन में काम करता है। यानी जब भी कीट इस दवाई के संपर्क में आते हैं तो ये दवाई सीधे कीटों की नर्वस सिस्टम को अटैक कर उसे डैमेज करके कीटों को मार गिराने में सक्षम है। किसान भाइयों, आप Exponus की प्रयोग सभी प्रकार के फसलों एवं सब्जियों में बेझिझक कर सकते हो। अगर बात करें इसकी स्टेज ऑफ एप्लीकेशन की, तो आप इसे फ्लावरिंग की स्टेज छोड़ के किसी भी स्टेज में प्रयोग कर सकते हो, चाहे वो वेजिटेबल ग्रोथ की स्टेज हो, फ्रूट मैच्योरिटी की स्टेज हो या हार्वेस्टिंग की स्टेज हो, आप इसे किसी भी स्टेज में बेझिझक इस्तेमाल में ले सकते हो। दोस्तों, एक्सपोनस आपको 17 एमएल के पैक में मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। एक्सपोनस की डोज की बात करें तो ये सोयाबीन, धान जैसे फसलों में आपको 17 एमएल 200 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करनी है। वहीं सब्जी वर्गीय फसलें जैसे बैगन, टमाटर, मिर्च आदि में 25 से 30 एमएल 200 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करनी है। किसान भाइयों, अगर एक्सपोनस की कॉम्पोजिशन की बात करें तो आप इसे किसी भी अन्य ग्रुप के टॉनिक, फंगिसाइड और कीटनाशक के साथ कॉम्पोजिशन कर सकते हैं, मिला के छिड़काव कर सकते हैं, लेकिन ये किसी भी अन्य ग्रुप के खरपतवार या हर्बिसाइड के संग कॉम्पोजिशन नहीं चलेगी इसकी। इसके अलावा अगर बात करें एक्सपोनस की rain fastness, तो अगर किसान भाइयों इसके छिड़काव के डेढ़ से दो घंटे में अगर बारिश नहीं आती है तो आपको पंचानवे प्रतिशत अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सकता है। किसान भाइयों, इसके एक छिड़काव से आपको चौदह से पंद्रह दिनों तक नियंत्रण कीटों से मिल सकता है। इसका प्रयोग आप एक फसल में दो बार ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। किसान भाइयों, और एक बात, अगर आप इसका प्रयोग अपने फसलों में करेंगे तो शाम के टाइम ही स्प्रे करें। शाम के टाइम स्प्रे करेंगे, टेम्परेचर कम रहेगी तो अच्छे से ये अच्छा रिजल्ट दे पाएगा। इसके स्प्रे के कुछ ही घंटों में कीट देखेंगे कि मरने लगे हैं या कीटों पे डायरेक्ट एक्शन ये करने लगा है। मोटे तौर पे बात करें अगर किसान भाई, तो अगर आपके फसल में कोई ऐसी कीट है जिसपे आप बहुत सारे कीटनाशक का प्रयोग करके थक गए हैं लेकिन आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में आप इसका एक बार प्रयोग करके देख सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उम्मीद है किसान भाइयों ये सारी जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके बेल की घंटी भी दबा दीजिए ताकि ऐसे ही खेती से जुड़ी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।